हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ। ये मनोहर लाल खट्टर ने की बड़ी घोषणा, हरियाणा में नब्बे हज़ार पदों पर होगी भर्तियां। दोस्तों Vacancy निकल सकती है आपके लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में, ये अनाउंसमेंट किया गया है हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर के द्वारा। दोस्तों यहाँ पे पूरी न्यूज़ पढ़ लेते हैं। मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि राज्य के पुलिस और अन्य विभागों में जल्द ही बीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी। उन्होंने कहा कि जल्द ही राज्य में करीब 80 से नब्बे हज़ार पदों पर भर्तियां होंगी। खास बातें, पुलिस और अन्य विभागों में जल्द ही बीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी। राज्य में करीब 80 से नब्बे हज़ार पदों पर भर्तियां होगी। हरियाणा सरकार ने चार साल में तीस हज़ार युवाओं को नौकरी दी है। दोस्तों यहाँ पे आगे बात करते हैं, कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे के उद्घाटन के मौके पर हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने सरकार की उपलब्धियां गिनाई। साथ ही मनोहर लाल खट्टर ने कई अहम घोषणा भी की है। मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि हरियाणा सरकार ने चार साल में तीस हजार युवाओं को नौकरी दी है। हरियाणा सरकार ने हाल ही में ग्रुप डी की परीक्षा आयोजित की थी। इस परीक्षा के तहत अठारह हजार पदों पर भर्ती की जाएगी। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार बिना इंटरव्यू के इतने बड़े स्तर पर भर्ती कर रही है। मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि राज्य में अभी दस हजार पदों पर भर्तियां पेंडिंग हैं। खट्टर ने कहा कि राज्य के पुलिस और अन्य विभागों में जल्द ही बीस हजार पदों पर भर्ती होगी। उन्होंने कहा कि जल्द ही राज्य में करीब अस्सी से नब्बे हजार पदों पर भर्तियां होंगी। आपको बता दें कि मनोहर लाल खट्टर ने यह घोषणा कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे के उद्घाटन के दौरान कही। केएमपी एक्सप्रेसवे यानी कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन पीएम मोदी ने किया। इस मौके पर हरियाणा के मुख्यमंत्री और बीजेपी बीजेपी के अन्य नेता मौजूद थे। तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि राज्य में और Vacancy जल्द ही निकल सकती है। ये अनऑफिशियल है दोस्तों, क्योंकि ये किसी और साइट का दावा है। तो आगे देखते हैं जल्द ही Vacancy आती या नहीं आती। वैसे अस्सी से नब्बे हज़ार कही जा रही है, इतने Vacancy आना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। हो सकता है पंद्रह से बीस हज़ार Vacancy और निकल सकती है, चांसेस है ज़्यादा, लेकिन वो हो सकता है दस दिन लग जाए, महीना लग जाए, डेढ़ महीना लग जाए। तो दोस्तों ये काफ़ी काफ़ी अच्छी अपडेट आपके लिए हो सकती है यदि ऐसा सच में हो जाता है तो। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसे लगी लाइक और comment करके जरूर बताइए। ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। BHGWAN KRE आप सभी का दिन शुभ रहे।